supriya pathak किसी परिचय की मोहताज तो बिल्कुल नहीं है। एक ही परिवार में जहां तीन रत्न, मां दीना पाठक, बड़ी बहन रत्ना पाठक और supriya pathak हो, तो सहज रूप से अंदाज लगाया जा सकता है कि ये परिवार कितना दिलचस्प होगा। असल में सुप्रिया को कभी अदाकारी का शौक नहीं रहा। वो तो नालंदा विश्वविद्यालय से डांस विषय में स्नातक डिग्री लेने के बाद डांस में ही पीएचडी करने वाली थी। चूंकि परिवार में दीना पाठक फिल्मों के साथ ही साथ स्टेज आर्टिस्ट थी, लिहाजा एक दिन उन्होंने एक नाटक में हिस्सा लेने का आग्रह किया, जिसे सुप्रिया टाल नहीं सकी। इस नाटक में उनकी अभिनय क्षमता के चर्चे होने लगे। फिर धीरे-धीरे खुद सुप्रिया को भी अदाकारी में आनंद आने लगा। इस तरह डांस में करियर बनाने का सपना पीछे छूटता चला गया। supriya pathak का जन्म 7 जनवरी 1961 को बम्बई में हुआ था। इनके पिता का नाम बलदेव पाठक है। माँ का नाम दीना पाठक है, जो बीते दौर की मशहूर चरित्र अभिनेत्री रही हैं। supriya pathak की मौसी तरला फिल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे में धर्मेंद्र की अभिनेत्री थी। supriya pathak की बहन रत्ना पाठक अभिनेता नसीरुद्दीन शाह की पत्नी है। supriya pathak की शादी फिल्म अभिनेता पंकज कपूर से हुई है। सुप्रिया उनकी दूसरी पत्नी है। इनका एक बेटा और एक बेटी है, सना कपूर और रोहान कपूर। अभिनेता शाहिद कपूर इनके सौतेले बेटे हैं। सागर सरहदी उन दिनों बहुचर्चित फिल्म बाजार की तैयारी में लगे थे। सागर जी ने फोन किया तब सुप्रिया बहुत छोटी थी। जब उनसे मिलने पहुंची तो वो बोले कि मैं एक फिल्म बना रहा हूँ बाजार। मैंने कई लड़कियों के टेस्ट लिए हैं, लेकिन कोई जम नहीं रही। मुझे लगता है कि तुम मेरी फिल्म में फिट रहोगी। सुप्रिया ने संक्षेप में फिल्म की कहानी सुनी और फिर काम करने के लिए हाँ कह दिया। सागर जी ने बताया कि शूटिंग के लिए सब ट्रेन से हैदराबाद जा रहे हैं। सुप्रिया ने कहा कि मैं तो अभी नहीं जा सकती क्योंकि मेरी परीक्षाएं हैं। तब सागर जी ने सुप्रिया को प्लेन का फेयर दिया और कहा कि परीक्षा के बाद हैदराबाद पहुंच जाए। सुप्रिया की परीक्षाएं खत्म हुई और हैदराबाद पहुंचकर शूटिंग में हिस्सा लिया। जब फिल्म बाजार की शूटिंग हो रही थी तब खुद सागर सरहदी साहब ही नहीं, स्मिता पाटिल, नसीरुद्दीन शाह और फारूक शेख को भी उम्मीद नहीं थी कि ये फिल्म इतनी कामयाब होगी। सबने बहुत मेहनत की थी और सुप्रिया तब नई नई थी, लेकिन सभी सीनियर कलाकारों ने कभी ये एहसास नहीं होने दिया कि वो उनसे कहीं ज़्यादा कामयाब हैं।
उसका ये संवाद, सजो हम गरीब न होते तो हमें कोई अलग नहीं कर सकता था, ये आज भी याद है। वाकई एक बेहतरीन फिल्म थी बाजार। पंकज कपूर से मुलाकात कश्मीर में एक फिल्म की शूटिंग के दौरान हुई। पहली ही नज़र में कुछ इस तरह का अट्रैक्शन हो गया। सुप्रिया बताती हैं, ये बात भी दिलचस्प है कि जिस फिल्म में हम पहली बार काम कर रहे थे वो कभी पर्दे पर आई ही नहीं। फिल्म की शूटिंग के जरिए सुप्रिया पंकज को अच्छी तरह से जाना समझा, फिर दो साल साथ रहे और शादी कर ली। सुप्रिया भाग्यशाली थी कि बॉलीवुड में कई अच्छी फिल्में मिली, लेकिन इसमें कभी माँ ने कोई सिफारिश नहीं की। जो भी किरदार निभाए वो उस फिल्म के हिसाब से निभाए। मसलन फिल्म बाजार में एक गरीब लड़की जो बहुत सहमी सहमी रहती है, कंधे नीचे झुकाकर चलती है, वहीं दूसरी तरफ फिल्म विजेता में दबंग लड़की की भूमिका निभाई, जबकि फिल्म मिर्च मसाला में एक गुजराती लड़की कैसी होती है उसके रंग में सुप्रिया ढल गई। बॉलीवुड में कई सफल फिल्मों के बाद अतीश कपाड़िया ने छोटे पर्दे पर खिचड़ी में एक बेवकूफ़ महिला हंसा का किरदार निभाने का प्रस्ताव दिया। पहले तो लगा कि क्या वाकई कोई महिला इतनी बेवकूफ़ हो सकती है। सुप्रिया ने किरदार को भरपूर जिया। हंसा जिसे तीन चीज़ों से प्यार है, गहने, गजरा और प्रफुल्ल। ये बताने की कोशिश की कि आजकल जहां पति पत्नी में प्यार नाम की चीज़ छूटती जा रही है, वो किस तरह से वापस लौटाई जा सकती है, भले ही बेवकूफ़ी भरे अंदाज के साथ ही क्यों ना सही। सरकार, बेवफा, षड्यंत्र, राग कमला की मौत, दाता, फलक, दिलवाला, झूठी, अर्जुन, मिर्च मसाला, आवाज़, धर्म और कानून, मासूम, विजेता, बाजार, शबनम, कलयुग, ये उनकी कुछ फिल्में रही हैं। उन्नीस सौ तिरासी में उन्हें फिल्म फेयर के सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के पुरस्कार से नवाजा गया। इसके बाद उन्होंने अपनी फिल्मी करियर से एक लंबा ब्रेक ले लिया। कई साल के बाद उन्होंने फिल्म सरकार से अपना कमबैक किया था। supriya pathak बेहद मंझी हुई अदाकारा हैं। ये उन्होंने संजय लीला भंसाली निर्देशित फिल्म रामलीला गोलियों की रासलीला में साबित कर दिया। supriya pathak को उनके इस फिल्म के किरदार के लिए हर जगह से प्रशंसा मिली। इसके अलावा उन्हें इस फिल्म के लिए फिल्म फेयर के बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के अवार्ड से भी नवाजा गया। जब supriya pathak का फिल्मी करियर खत्म होने की कगार पर था, तब उन्होंने छोटे पर्दे की ओर रुख किया। उन्होंने कई टेलीविजन शोज किए। supriya pathak का अब तक का सबसे प्रसिद्ध किरदार खिचड़ी की हंसा पारेख हैं। आज भी लोग supriya pathak को हंसा के नाम से ही बुलाते हैं।